आपके क्या ट्रेड प्लान होने चाहिए कि कल किस तरह का प्राइस एक्शन हो सकता है। देखिए, मैं आपको एक कॉन्सेप्ट बताऊँ। एक तीन के आंकड़े को बाज़ार में ध्यान रखा कीजिए। कभी भी गिरावट होगी तो तीन ट्रेडिंग सेशंस, प्राइस चलेगा तो तीन ट्रेडिंग सेशंस, और अगर प्राइस कहीं इन्वर्टेड हैमर बना रहा है या हैमर बना रहा है, हैमर का मतलब है एक सेलर का रिजेक्शन कैंडल, इन्वर्टेड हैमर होता है एक बायर का रिजेक्शन कैंडल कि आप बेच कर गए और बायर खरीद कर ले गया, आप खरीद कर गए सेलर बेच कर चला गया जब तक बंद हुआ बाजार, ठीक है। तो इस तरह से तो वो भी तीन कैंडल्स बनती हैं। तीन का आंकड़ा बहुत महत्वपूर्ण है बाजार में, आप लोग धीरे धीरे इस बात को समझेंगे। मैं आपको कई तरह से इस कंडीशन को बताता हूँ। कंसोलिडेशन तीन कैंडल, ठीक है, ये सारी चीज़ें। जैसे ये तीन दिन गिरावट हुई तो तीन दिन इम्पैक्ट सेलिंग दिख चुकी है। अब कल के market में डाउन ट्रेंड आपको देखने को नहीं मिलेगा, ये मैं दावे से कह सकता हूँ। दूसरी बात, ये तीन कैंडल्स ऊपर कंसोलिडेशन, ठीक है, अब ट्रेंड का तीन कैंडल, उसके बाद एक कैंडल में पहले गिरावट हुई, ये तीन कैंडल्स कंसोलिडेशन, फिर इसके लो ब्रेक किए गए। तो इस तरह के प्राइस एक्शन, तीन कैंडल्स का आंकड़ा, ठीक है। जब आप खरीदारी करने बैठे हैं, इंट्राडे ट्रेडिंग करने बैठे हैं, इंट्राडे में आपको बाइंग करनी है सेलिंग, तो मैं आपको बताऊं पिछले तीन दिन में जैसा भी प्राइस एक्शन ने बिहेव किया है कि किसी प्राइस एक्शन में खरीदारी कैसे आई, बिकवाली कैसे आई, सेलिंग और बाइंग कैसे हुई है, ये सारी चीज़ें पिछले तीन दिन के प्राइस एक्शन को, ये किस लिए कह रहा हूँ, ये तीन दिन के प्राइस एक्शन को बहुत ध्यान से देखकर बैठा कीजिए। सवा नौ पे बैठना है, पहले तीन दिन के प्राइस एक्शन को रट कर बैठ जाइए कि किस फॉर्मेशन से खरीदारी हो रही थी, किस फॉर्मेशन से बिकवाली हो रही थी। वही प्राइस एक्शन के सेटअप रिपीट किए जाएंगे आज के market में, उन्हीं तीन दिन में से एक कोई सेटअप, ठीक है। तो तीन दिन का प्राइस एक्शन पिछले दिन का, और तीन दिन तक बिकवाली चलती है, तीन दिन तक खरीदारी चलती है, तीन दिन तक कंसोलिडेशन। मैं ये सारी चीज़ें आपको क्लासेस में बहुत अच्छे से बताता हूँ, ठीक है। इसीलिए मैंने आपसे कहा कि अब बिकवाली के चांसेस कम हो गए। तो कल के सेशन में क्या हो सकता है, कल के सेशन में या तो कंसोलिडेशन या फिर रिजेक्शन, या तो प्राइस रुकेगा या फिर ऊपर की तरफ कहीं ना कहीं से बिकवाली उठाने जाए, किसी स्विंग हाई को टच करने जाए और फिर दोबारा सेलिंग उठा कर ले, या फिर बायर्स खरीदारी एक्यूमुलेशन की कोशिश करें, लो ब्रेक करें। तो बयालीस हज़ार के नीचे market का trade करना बहुत मुश्किल है, ठीक है। दूसरी बात, दूसरा साइन क्या है, क्यों कह पा रहा हूँ, प्रीमियम डीके। मंडे को विक्स ओपन हुआ गैप डाउन दस परसेंट के आसपास और फिर राइजिंग विक्स में विक्स क्लोज किया पॉजिटिव। तब से लेकर ट्यूसडे आपका हॉलीडे था, वेंसडे कल का सेशन, कल के सेशन में गिरावट हुई, विक्स राइजिंग था। आज के सेशन में डाउन ट्रेंड आया और विक्स राइजिंग था, नौ परसेंट के ऊपर के हाई लगा कर आया। जब विक्स में डिक्लाइन आया बारह बजे के बाद, तब प्रीमियम के मेल्ट होने का एज अ सेलर हम लोगों को फ़ायदा मिला, एक अच्छा मुनाफा हमारे ट्रेडर्स ने बनाया। मॉर्निंग में ही हम लोग शॉर्ट्स का पोजीशन लेकर बैठ गए थे, पता था मेल्टडाउन शाम तक प्रीमियम होंगे, प्राइस एक्शन जिस तरह से चल रहा था उस तरह से, ठीक है। तो अब कल के सेशंस में स्ट्रेडल और स्ट्रैंगल एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है अगर आप trade करना चाहते हैं। और बायर्स जो हैं, ऑप्शन बायर्स, वो थोड़ा सा वेट कीजिए। ये तीन दिन आपके थे, अब अगले तीन सेशंस या दो से तीन सेशंस आपके नहीं होंगे, होंगे अगर रिजेक्शन आता है तो, ठीक है, अगर रिजेक्शन आता है तो।
ठीक है, तो आगे का ट्रेड प्लान बिल्कुल क्लियर है कि डाउन ट्रेंड अब नहीं देखना है। ठीक है, अब डाउन ट्रेंड नहीं देखना। ये तीन मैंने कहा आपसे पिछले तीन दिन की खरीदारी या बिकवाली प्राइस एक्शन को देख कर बैठिए। ये क्यों कह रहा हूँ? ये इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हमारे लिए एज अ इंट्राडे ट्रेडर क्या महत्वपूर्ण है, हम किसको trade करने बैठे हैं? हम इंस्टीट्यूशनल बाइंग या सेलिंग को trade करने बैठे हैं। और उसमें भी अगर आप देखें तो हम लोग रिसेंट इंस्टीट्यूशनल बाइंग या सेलिंग को trade करने बैठे हैं कि बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, आई सी आई सी आई सी आई और सारे बैंक्स के आप देखेंगे सभी के म्यूचुअल फंड्स रन हो रहे हैं। आर्बिट्राज पराग पारेख के म्यूचुअल फंड्स आपको देखते, देखने को मिलते हैं, एल आई सी आपकी एस I P जा रही होंगी। ठीक है, इस तरह से वो पैसा लौट कर कहाँ आता है बाज़ार में, तो उनमें से जो खरीदारी और बिकवाली कर रहे हैं, जो रिसेंट सेलिंग और बाइंग कर रहे हैं, हमको उन पे बिलीव करना है और उनका आइडेंटिफिकेशन करना है, उनकी पहचान करनी। तो सबसे ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है जिसने कल खरीदारी की वो आज खरीदारी करने की सबसे ज़्यादा संभावना रखता है, जिसने कल बिकवाली की वो आज बिकवाली करने की सबसे ज़्यादा संभावना रखता है। तो हमको रिसेंट टाइम के बायर सेलर चाहिए जो कल एक्टिव थे, इसके एक सेशन पहले और उसके एक सेशन पहले, बस। तो तीन दिन तक, पिछले तीन दिन जो एक्टिव थे उन्हीं में से कोई ना कोई आज के बाजार में एक्टिव होगा। ये सबसे ज़्यादा पॉसिबिलिटी। और खरीदने और बेचने का तरीका इंस्टीट्यूशंस जल्दी बदलते नहीं है। जैसे कल खरीद कर गए, पॉसिबिलिटी है आज वैसे ही खरीद कर जाएंगे। जैसे तीन सेशन पहले बिकवाली हुई होगी, पॉसिबिलिटी है अगर बिकवाली हो तो वैसे ही होगी। ठीक है, तो इसीलिए तीन दिन के प्राइस एक्शन, तो तीन दिन बिकवाली हो गई, तीन दिन सेलर्स ने बेच लिया। अब रिजम्पशन, अगर बाजार को फिर गिरना है तो एक से दो सेशन रुकना होगा, अगर चलना है तो एक, एक से दो सेशन में रिजेक्शन लीजिए, ऊपर कहीं होकर आइए, फिर थोड़ा कंसोलिडेट करके वो स्विंग हाई निकालिए, तब आप चलेंगे। ठीक है, तो बिल्कुल क्लियर है। अब डाउन ट्रेंड की कोई पॉसिबिलिटी कल के लिए trade नहीं करनी है, तो अपनी लॉट साइज को, अपना जो आपका पोजीशन साइजिंग है उसको छोटा रखिएगा, नहीं तो आप ट्रैप होने की पॉसिबिलिटी रखते हैं। ठीक है, तो डाउन ट्रेंड नहीं देखना है। बयालीस हज़ार के नीचे अगर market trade करे, सस्टेन करे, फिर हम लोग लाइव market में उसको रिव्यू कर सकते हैं कंडीशन को, लेकिन अभी कोई भी डाउन ट्रेंड नहीं देखना है। ठीक है, thank you.